Very good evening friends, welcome you all on the channel Share Bazaar dot com. Basically guys आज मैं बात करने वाला हूं Yes Bank शेयर के बारे में। तो दोस्तों ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है जिन लोगों ने Yes Bank के शेयर में इन्वेस्ट कर रखा है या फिर इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं। साथ ही गाइज मैं आपको बता दूं, हम सभी जानते हैं कि Yes Bank के शेयर में पिछले कुछ टाइम से काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। साथ ही यहाँ पर गाइज कंपनी का जो क्वार्टर फोर का नतीजा रहा है वो भी काफ़ी अच्छा रहा है। तो उसको लेकर गाइज मैं आपके लिए काफ़ी बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट लेके आया हूँ। तो ये वीडियो को गाइज आप अंत तक देखिएगा ताकि आप जो है किसी भी तरीके की कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट को मिस ना करें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपनी पहली बड़ी अपडेट के साथ में। सबसे पहले गाइज मैं आपको बता दूंगा कि जैसा कि हम सभी को पता है कि Yes Bank की जो एक आर्क डील है जो कि गाइज काफी समय से जो है मार्केट में चर्चा में बनी हुई है, तो वो जो है गाइज फाइनल स्टेज में पहुंच चुकी है। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे सर्बरस और जेसी फ्लावर काफी ज्यादा रेस में बने हुए हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं गाइज यहाँ पर जो है दो अलग-अलग डील होने वाली हैं, जो कि Yes Bank की जो बैड डेप्ट का जो इश्यू है गाइज वो आपको रिजॉल्व होते हुए देखने को मिल सकता है। साथ ही यहाँ पर मैं आपको बता दूं जो कैपिटल रिक्वायरमेंट की जो नीड है कंपनी को गाइज, वहीं पर आप देखेंगे कि यहाँ पर कंपनी को काफी जल्दी अमाउंट मिलने वाला है। साथ ही आप देख पाएंगे गाइज जो यहाँ पर सोर्सेज है वहां से पता लगा है। मैं आपको बता दूं गाइज जो है कम से कम पचास हजार करोड़ का बैड एसेट्स है जो कि सत्तर से पचहत्तर परसेंट जो है गाइज ऑलरेडी प्रोवाइडेड किया गया है बैंक के द्वारा। यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा जो कि सर्बरस और जेसी फ्लावर है वो जो है बिड करने वाले हैं आर्क में, और इसकी जो टोटल वैल्यू होने वाली है गाइज पचास हजार करोड़ के अप्रोक्स में जो बैड लोन्स है वहां पर आप देखेंगे कि ग्यारह हजार से तेरह हजार करोड़ की होगी। तो गाइज ये बहुत ही बड़ी अपडेट है Yes Bank शेयर होल्डर्स के लिए। तो गाइज आप लोग बिल्कुल अटेंशन हो जाइए, आपके लिए ये बहुत ही बड़ी अपडेट है और आने वाले पे देखेंगे टाइम पर आपको इसमें काफी बड़े अपडेट देखने को मिलेंगे। तो साथ ही गाइज आप इस स्टॉक पे काफी ज्यादा नजर रखिएगा। साथ ही मैं आपको बता दूं अगर आप उन लोगों में से हो जिनको स्टॉक रिलेटेड काफी ज्यादा क्वेरी रहती हैं और आपको जो है किसी भी तरीके से कोई हेल्प नहीं मिलती है, तो गाइज आप क्या कर सकते हो, आप डायरेक्ट हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, Share Bazaar Dot Com, इसको आप अपने टेलीग्राम चैनल पर सर्च कर सकते हो और ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आप यूट्यूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं उन्हीं वीडियोस बनाता हूं जो कि मार्केट में शेयर काफी ज्यादा चर्चा में बने हुए होते हैं। साथ ही आप बेल आइकन पर क्लिक कर लेना ताकि आपको जो नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलता रहे।
साथ ही मैं आपको बता दूंगा यहाँ पर जो Yes Bank के फाउंडर हैं राणा कपूर, उन्होंने जो है 832 करोड़ जो है गाइस छुपाए हैं, जो कि उन्होंने अपनी वाइफ के नाम पर कंपनी में इन्वेस्ट कर रखे थे, जो कि किसी के भी नॉलेज में नहीं थे। गाइस ये भी काफी बड़ा जो है एक अपडेट है। और यहाँ पर देखना यह है कि ईडी जो है इसमें किस तरीके से वर्क करती है और किस तरीके से जो है फ्यूचर में Yes Bank के लिए मुसीबत बन सकती है या फिर इसके ऊपर क्या निर्णय रहेगा गाइस, ये आपको जो है टाइम टू टाइम पता चलेगा। और आप बिल्कुल अपडेट रहिएगा शेयर के बारे में ताकि आप किसी भी तरीके की इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना करें। साथ ही Yes Bank के क्वार्टर रिजल्ट तो बहुत ही बेहतरीन रहे हैं गाइस, क्योंकि सैंतीस पॉइंट बानवे परसेंट का इनको जो है गाइस नेट प्रॉफिट रहा है, इंटरेस्ट अर्न भी गाइस इनका एक परसेंट का रहा और ऑपरेटिंग प्रॉफिट 5.96% इसका रहा है। कंपैरिजनली पिछले साल के क्वार्टर से ये बहुत ही बेहतरीन है। साथ ही मैं आपको बता दूं जैसे कि ऑल बैड लोन्स के बारे में गाइस मैं आपको बता रहा था, ये जो आपको कंप्लीट होता हुआ दिखेगा जून का, जो कि इनके सीईओ का मानना है। गाइस अगर ये सक्सेस होता है तो Yes Bank के लिए ये बहुत ही बड़ी अपडेट होगी और आने वाले टाइम पे आपको Yes Bank शेयर दोबारा से रिबाउंड देखने को मिल सकता है। तो गाइज आपको Yes Bank के बारे में काफी बड़ी अपडेट है और आप इसमें जो है गाइज काफी ज्यादा इन्वॉल्वमेंट रहिएगा ताकि आप जो किसी भी तरीके की इंपॉर्टेंट अपडेट को मिस ना करें। साथ ही मैं आपको बता दूं जो Yes Bank के गाइज जो डर बना हुआ है बैड लोन्स की वजह से वो अप्रोक्सीमेटली खत्म होने वाला है और आप देखेंगे कि कंपनी आने वाले टाइम पर काफी अच्छा परफॉर्म करने वाली है, क्योंकि गाइज यहाँ पर कई सारी जगह से कंपनी ने अपनी रिकवरी भी स्टार्ट कर दी है। यहाँ पर मैं बता दूं कि Yes Bank को जितने भी लोगों ने फ्रॉड किया गाइज वहां से जो है ये लोग अपनी रिकवरी स्टार्ट कर रहे हैं जितना हो सकता है। यहाँ पर इनका सीबीआई भी पूरी मदद कर रही है और जगह जगह से गाइज इनका जो भी लोन्स है गाइज वहां से ईडी भी हेल्प कर रही है ताकि जो है रिकवरी किया जा सके। साथ ही मैं आपको बता दूंगा Yes Bank में जो है आपको इन्वेस्टर्स का भरोसा दोबारा से जो है देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो अमेरिका के एक बड़े इन्वेस्टर हैं वैनगार्ड इमर्जिंग गाइस, आप देखेंगे कि वो जो है मार्केट में परचेज कर रहे हैं और उन्होंने Yes Bank के शेयर में भी गाइस परचेज किया है। और मैं आपको बता दूं केवल Yes Bank के नहीं, उन्होंने कई सारे अदर शेयर में भी इन्वेस्ट किया था, जैसे कि एंजल वन, बीएसई, केम्स, मास्टेक। तो गाइस इन सब कंपनियों में उन्होंने इन्वेस्ट किया और कुल 2277.2 करोड़ रुपए का उन्होंने अमाउंट से बाय किया है। साथ ही मैं आपको बता दूंगा आज।